दन गुरुनानक, जनम साकी श्री गुरुनानक देवजी की, भाई बाले वाली, साकी एक अधीत की, अब श्री गुरुनानक देवजी महाराज की आयू 20 वर्ष की हो गई, तदा इनका रहना सहना उसी प्रकार मस्ती में बरा हुआ था, वही चालती जो बचपन से चली थी, जिदर मन माना चले जाना, और जहा बेटना वही बेट गए रहना, शरी धरती पर और मन अकार पूरक की ओर लगाया रहना, ये आपकी दिन चरिया थी, एक दिन एक सादू वहा आया, जिसने नगर के बाहर आसन लगाया, तब नानक जी उ के हाथ में एक स्वर्ण की मुद्रा थी, तथा एक गड़वा लोटा था, उस सादू ने गुरुजी का परिचे पूछा, उत्तर में गुरुजी ने कहा, मैं शत्री का पुत्र हूँ, लोग मुझे नानक निरंकारी के नाम से बुलाते हैं, उस सादू ने कहा, हे नानक, आ आप निरंकारी हो, और हम निरंकार के हैं, इसलिए हमें कुछ खाने दीजिए, इसलिए गुरुजी ने अंगोटी और गड़वा सादू के आगे रख दिये, उसने कहा, ये अंगोटी और गड़वा आप अपने पास ही रखो, गुरुजी ने उतर दिया, पुरुशो को च चाहिए जो कुछ कहें, उसी पर अमल करें, तब सादू ने कहा, हे नानक, तुम सत्य रोप में निरंकार हो, तता हम मिथ्या ही निरंकार के बनते हैं, तब श्री गुरुजी ने अपने घर को आ गए, गड़वा और अंगोटी लेकर सादू 9-21-11 हो गया, कालु जी ने पूचा नानक, लोटा और अंगोटी कहा है, गुरुजी खामोशे रहे, अती कुपित होकर कालु ने कहा कि नानक, तेरा मेरा घर में ठहरना कठिन है, अभी निकल जाओ, मैं तुमको अपने घर में नहीं रख सकता, मैं तुम्हें समझा कर ठक गया हूँ, पर तुम्हें ग्यान ही नहीं होता, इसलिए जीदर मन माने चले जाओ, इस बात की सूचना राय बुलार को मिली, तब राय बुलार ने कालु को बुलागर कहा, हे कालु, आज फिर क्या हो गया है, कालु ने रोज से कहा, कि हुजूर, आज मेरा अनमुर लाल, लोटा और अंग जेराम जी के पास सुल्तान पूर बेच दो, तो ठीक है, यह तुम भी प्रती दिन कुरोद करते हो, और नानक भी दुखी होता है, जेराम जी के निकर निवास करके, किसी काम में लग जाएगा, और ठीक हो जाएगा, कालु जी ने बुलार का कथर मान लिया, बुलार ने ए पूर बेच दिया, उस पत्र में लिखा, कि आप इसे भली प्रकार रखे, तता किसी काम पर लगाए, केवल रिष्टेदारी ही न जानना, अपितु इसे अपना समझ कर प्रसंद रखना, नाने जी के प्रसंद पर माता तुपता उदास होकर करने लगी, बेटा, मैं तुमे देखकर अती प्रसंद होती थी, अच्छा, इश्वर तुमें आयू प्रदान करे, शेक गुरुजी ने माता को दुखी देखकर कृपा जुस्टी से निहारा, जिससे माता को जो भूह हुआ था, वे दूर हो गया, फिर कहा माता जी, सो बात की एक बात कहता हूं, कि आपने उस सर्वशक्तिमान पर मात्मा को सदेश्वर में करना, इतना कहकर थता सब को प्रनाम करकर बाले को साथ लेकर गुरुजी सुल्तानपूर की और चल दिये, पांचवे दिन गुरुजी सुल्तानपूर पहुच गए, सुवे 1544 मार्क शिर्च की शुकस सस्तमी को गुरुजी अपनी बहिन बीबी नानकी को जा मिले, बीबी नानकी अपने भाई के चर्णों पर गिर पड़ी, गुरुजी ने शिग्रही उठा कर कहा, बहिन जी आप बड़ी हो, इसलिए इस प्रकार चर्णों पर गिरना उचित नहीं है, मुझे आपके चर्णों पर अपना सिर्ण रखने युग्य हूँ, बीबी जी ने कहा, नानक, यदि तुम साधरन मनुष्य होते, तो मेरा ही पाउं छूने उचित ते, परंतु आप तो साक्षात इश्वर हो, और संसार के उद्धार करने को प्रकट हुए हो, यह करकर आदर सतकार से सुन्दर आसन पर बिठाया, तदा खुशन मंगल पूछने लगी, इतने में श्री जेरम जी घर में आए, तो क्या देखते हैं, कि श्री नानक देव जी घर में बिराजमान है, नानक देव जी अपने भाईनोई के चर्नों में लग कर प्रनाम करने लगे, जेरम भी बुद्धिमान था, उसे भी ज्यान था, उसने गुरु जी को उठा कर फिर सोई उनके चर्नों सपर्ष किये, गुरु जी ने मुस्कुरा कर का, जीरा जी ये उल्टी गंगा क्यों भहने लगे हो, अर्थात, नमस्कार तो मुझे करना उचित है, परन्तु आप उल्टा क्यों कर रहे हो, तब जेरम जी ने का, हे गुरु जी, संसार के दुस्त्री में भले ही आप मेरे साले है, बेट कर देखो तब सत्य त्वत्व का पता चलता है मैं जानता हूँ कि आप संसार को तारने को मनुष्य बन सचिता नंध ही प्रकट हुए हो यह मेरी दृद्ध धारना है आज मेरे जैसे भाग्यशाली और कोन ही है जिसके घर में समस्त संसार का स्वामी विराजमान हो अब आपको कोई भी तकलिफ न होगी जिस कार्य के लिए आपने नर तन धारन किया है उसी कार्य को निस्तंकोच करो तब गुरुजी ने कहा कि यदि लोग हीत के लिए कोई काम किया जाए तो अच्छा है जेराम ने कहा जैसे आपकी इच्छा अच्छा आप ये बताओ कि आपने तुरकी भाषा सीखी है या नहीं गुरुजी ने कहा योग्य कार्य होता ही रहेगा तब जेराम जी ने कहा यदि आपको नवाब दोलत खान का मोदी खाना लेकर अफसर बनाया जाए तो अच्छा है परन्तु नवाब का मोदी खाना बड़ा है गुरुजी ने कहा कोई बात नहीं वो करता सब कुछ करने को समुरत है शी गुरु नानक देव जी मोदी खाने का कार्यबार को सहन करने के लिए तयार देखे तो नानकी ने कहा भाई भाई जी मेरा विचार है कि अपनी प्रकुर्ती के अनुसार बजन ही करो तो ठीक है जहां भगवान हमें खाने पहिने को देता है वह आपका भी गुजारा हो सकता है आप तो परमात्मा के ही रूप हो फिन नानकी जी ने जोहराम जी से कहा कि आप नानक देव जी को संसात जटो में न डालो मेरा भाई तो साध्यों का प्यारा है इससे काम नहीं लेना चाहिए इस पर श्री गुरु नानक देव जी करने लगे भहिन जी पूरुष को सदेव काम कर ही खाना उचित है इससे पवित्रता होती है तब नानकी जी ने कहा जैसे आपकी इच्छा फिर नानकी जी ने जेराम से कहा कि आप मेरे भाई की सगाई का विध्यान रखे जब भाई ग्रस्ती हो जाएगा तब कमाई की और विसोय अग्रसर हो जाएगा जेराम जी ने कहा सुनो जी जब काम पर लग जाएगा तब सोय सगाई चली आएगी इसकी चिंतव वर्त है उतावली होना ठीक नहीं तब नानकी जी ने कहा मैं तो नादान हूँ और आप बुद्धिमान है जो कुछ भी उचित होगा वही करेंगे तब जेरम जी ने मार्ग शिष्ष शुकर चत्तोदसी के दिन नवाब दोलत खान से गुरुजी का मेल करवाया और जेरम जी ने नवाब को कहा कि आपने एक बार मोधी खाने के लिए कहा था तो आपके हुकोम अनुसार यह जवान जिसका नाम नानक देव है लाया हूँ आप इसे मोधी खाने का काम दो नवाब ने श्री गुरुजी की मन मोहत इश्वरिय सूरत देखकर प्रसद्न होकर कहा कि नानक देव बुद्धिमान दुष्ट गोचर होता है आशा है कि मोधी खाने को भली प्रकाश संबाला लेगा यह करकर मोधी खाने पर श्री नानक देव जी को लगा दिया गया बीबी नानकी को अतिप्रसंता हुई वाहि गुरुजी का खालसा श्री वाहि गुरुजी की फते धन गुरु नानक